सब्सक्राइब करें चल्राजसर चैनल को और बेल आइकन को जरूर क्लिक करें मेरी लिटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए हलो मैं डियर ओनलाइन स्ट्रेंट्स आज के अंदर एक इंपार्टन रिलेशन हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं एक्स बाइएम डिरेक्टली टूपी का पार मन बाइएम साइब दिमाग में तोड़ा क्लिक कर रहे वाला होगा कि मैं क्या बोलने जा रहा हूं आप कंफीज कर रहे होंगे मैं आपको बताने जा रहा हूँ बहुत सुपर रिलेशन फ्रेंटली का अडिजॉप्शन आईसो थर्म और बहुत इजी ट्रिक्स साइध आप पांच मिनट के अंदर अंदर इस रिलेशन को दिमाग में ऐसे फिट करेंगे कि आने वाले वाले पांच साल तक दिमाग से नहीं उतरेगा डियर इस्टुरेंट्स स्वागत है आप सभी का आपका अपने चैनल चंद्राश्तर में परनलिक एडजॉपशन आईसो थां सबसे पहले दिमाग में आपको दो बाते क्लियर कर नहीं है, आईसो का मतलब सीम और थर्म का मतलब टेमपरेचर मतलब टेमपरेचर रिमेंज सीम रखना है अगर टेमपरेचर सीम रहेगा तो फ्रेंडिक ने क्या करडिशन बताया आसे आपके पास यह लिख रहा हूँ, adsorbent और यह लिख रहा हूँ, आपके पास adsorbate, तो adsorbent का amount आपन मान लिए x है और adsorbent का amount मान रहा हूँ, यह m है, और x by m जो है इससे आपन बोलते हैं extent of adsorption, extent of adsorption, right, तो बड़ा important case में आपको देखने को मिलेगा, बल रहा हूँ, x by m equal to extent of absorption अगर आप यहाँ देखो के relation तो क्या relation बनेगा pressure के साथ आपको relation देखना है जिखले friendly जो है वो एक relation दे रहा था extent of absorption x by m का और p का बोल रहा हूं condition gives relation gives क्या लिक रहा हूं relation between x by m and pressure x by m और pressure के बीच का relation explain कर रहा था friendly जब temperature को रखा गया था constant क्या condition था देखो थोड़ाज आप ग्राफिकल इसको सोचने कोशिस करो यह है x by m और यह pressure जैसे जैसे आपने pressure को बढ़ाया pressure थोड़ा सा जैसे बढ़ाया तुरंट gases करीव गए मतलब चिपकना शुरुगा absorption शुरुगा तो जैसे pressure आप थोड़ा बढ़ाओगे adsorption linearly होगा मतलब जितना pressure लगा रहे total pressure जो है adsorption में help कर रहा है यह linearly यह pressure और बढ़ाएंगे यह adsorption और बढ़ेगा और बढ़ेगे और बढ़ेगा एक time ऐसा आएगा जब saturation pressure हो जाएगा जिसे हम लिख रहे है PS तो जहाँ पर saturation pressure आजाएगा saturation pressure का meaning ऐसा है बढ़ा कि saturation pressure ऐसे pressure को बोलेंगे जहाँ maximum adsorption हो सका है हो गया है मतलब after that या beyond this there is no any possibility of adsorption so आप बोल सकते हैं कि इसका मतलब यह है सर कि saturation pressure पे और इसके बाद saturation pressure के बाद जो extent of adsorption होगा वो pressure पे depend नहीं करेगा आप pressure बढ़ाओ चाहे घटाओ इस pressure पे depend नहीं करेगा था हम P का power 0 लिख सकते हैं किसी भी time का power 0 करेंगे value 1 हो जाएगा clear है और जब आप low pressure की बात कर रहे थे तो जितना linearly यह बढ़ रहा था जैसे आप pressure बढ़ाता है कि adsorption बढ़ता गया अग्दम complete बढ़ रहा है adsorption मतलब जब low pressure की आप बात कर रहे थे तो इस low pressure पे बोल रहा हों condition की low pressure पे जब आप देख रहे थे तो यहां जितना pressure आप बढ़ा रहे थे वो total का total pressure जो है वो directly proportional to pressure है और यहां कुछ नहीं लिकावा मतलब इसका power क्या है one क्या है one so exactly यह तो low pressure की बात है यह high pressure की बात है अब यह moderate pressure की अगर आप बात करेंगे तो moderate pressure में adsorption friendly ने यही एक relation दिया बोला कि moderate pressure होगा तो extent of adsorption जो होगा वो directly proportional to p का power 1 by n होगा अब अगर ऐसा condition बना तो n का value जो होगा वो greater than equal to 2 होगा बोल रहा हो n का value greater than equal to 2 होगा जैसे मालो यहां 2 रखेंगे तो p का power 0.5 0.5 मतलब 1 और 0 के बीच में है नहीं 1 और 0 के बीच में है तो बहुत important आप बोल सकते हैं कि 1 by n का value जो होगा वो 0 to 1 के बीच में होगा यह All India PMT का question रहा है 2012 का 2012 बहुत important question तो बहुत confusion होता है जेनरली लोगों को कि क्या होगा इसका relation मैं उमीद कर रहा हूँ आपको तीनों condition पता चला कि low pressure पे relation क्या रहा है high pressure पे क्या रहा है और moderate pressure पे क्या रहा है दूसरी बात आपने एक चीज़ देखा कि जब high pressure लिया तो high pressure पे extent of absorption directly to pick up all क्या 0 इसका मतलब कि extent of absorption जो है वो यहाँ पे high pressure पे जो है वो valid नहीं होगा तो आप बोल सकते हैं ऐसा condition कि friendly absorption isotherm जो है इसका limitations भी एक तरफ से friendly absorption isotherm does not valid for क्या high pressure जो लिख रहा हूँ कि यह जो friendly absorption isotherm आप दिख रहे हैं यह does not valid for high pressure बोलो clear है valid for high pressure high pressure पे यह valid नहीं होगा only lower moderate pressure पे वैलिड होगा बड़ा important condition यहाँ पे आपको दिखाई दिया थोड़ा सा इसको और modified करते हैं एक और graph लेके आते हैं यह भी आप देख रहे थे x by m और p का graph मैं इसी graph को थोड़ा सा logarithm के term में लाना चाहूंगा अगर आप देखेंगे condition तो आपने लिखा x by m equal to अगर हटा देंगे इस proportionality को हटाएंगे तो k लाएंगे constant so constant terms k into p का पार 1 by n right now taking log on both side अगर आप लोग लेते हैं तो लिखेंगे log x by m equal to आप लिखोगे क्या log a into b log a plus b जब मैंने log का एक वीडियो दिया हुआ के बिना log table का आप कैसे किसी भी log का value निकालोगे within 5 seconds आप देखेंगे उस वीडियो को मैंने उसमें बता रखा है उसमें log की property तो भोड़ाओं log x by m equal to log a into b लिखेंगे log a plus b मतलब log k और यह हो जाएगा log p का power 1 by n तो यह आपके पास दिख रहा y axis और यहां पे थोड़ा सा और इसको change करो थोड़ा एक step और लिखेंगे आजाओ log x by m equal to आप लिखोगे क्या log k और log x to the power y by log x मतलब 1 by n और यह हो जाएगा log p right clear है condition अब यह log x by m क्या y axis है और यह आपका constant है k तो constant है c और यह आपका variation इसी के साथ तो देखना है pressure का effect देखना है x by m के साथ extent of absorption के साथ तो अगर आप pressure को x axis रखेंगे तो x के साथ का variable क्या है m so y equal to c plus mx और y equal to c plus mx आएगा तो graph straight line बनेगा कैसा बनेगा? straight line और यह slope आपको दिखरा है positive इसलिए straight line with positive slope होगा मतलब अगर आप graphical representation देखेंगे इसका तो यह आपके पास log x by m है और यह आपके पास log p है graph बनेगा straight line with positive slope लेकिन my dear students आपको ध्यान रहे कि k जो दिखरा intercept intercept का value 0 नहीं अगर 0 नहीं है तो origin से pass भी नहीं होगा so straight line with positive slope graph तो बनेगा but does not passing through the origin यह जो intercept दिखरा इसी का value आपका log क्या है? कि बड़ा असान तरीका है और यह m क्या denote करता है? m denote करता है आपके पास slope जिसको आप लिखते हैं 10 theta और slope जो दिखरा है आपको 1 by कितना? n क्योंकि यह भी question रहा है competition का कि slope जो होगा अगर हम graph plotted करेंगे log x by m और log p का तो what is the value of slope? so slope का value होगा 1 by n तो my dear students मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि यह trick आपको बहुत अच्छा लगा होगा और बहुत बढ़ी अपरीके से आप friendly कार्जोर्शन आई सुथरम को समझ गयोंगे अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप like जरूर कर दीजेगा share जरूर कर दीजेगा और subscribe भी कीजेगा request है आपसे इस बार आप ऐसे ही बने रहे है मेरे साथ मेरे वीडियो को देखते रहे है thank you so much for watching my this video